मोदी जी के लिए कि ना मांझी ना रहबर ना हक में हवाएं है, कश्ती भी टूटी ये कैसा सफ़र है, और फ़कीरी का अपना अलग ही मज़ा है, ना पाने की चिंता ना खोने का डर है। अगर चरखे से क्रांति आई है तो बुलडोजर से शांति आई है। ऐसा वो जब कहते हैं जब वो सड़क सत, सड़क पे होते हैं, और जब वो सत्ता में होते हैं तो मलाई अकेले खाते हैं, महेरी के दिनों में हमें याद करते हैं। मायावती इतनी पावरफुल हैं कि नौ विधानसभाओं की नौ की नौ वो हार गई। वो इतनी पावरफुल हैं कि मेयर पर वो एक लाख तेरह हज़ार से हारी। वो इतनी पावरफुल है, मैं सटायर बोल रहा हूँ कि जिला पंचायत अध्यक्ष वो हार गई। वो इतनी पावरफुल है कि कोऑपरेटिव बैंक वो हार गई, भूमि विकास बैंक वो हार गई, सभी नगर पंचायत और नगर पालिकाएँ हार गई।
मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के साथ जो है नौ साल पूरे हुए हैं, इसको लेकर तमाम मंत्री जो हैं वो फील्ड में हैं और मोदी सरकार की उपलब्धियों को गिना रहे हैं। हमारे साथ केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री एसपी बघेल साहब हैं, इनसे बात करते हैं कि क्या संदेश लेकर के ये लोग निकले हैं। सर, क्या संदेश है जनता में?
मोदी जी के नौ साल का जो कार्यकाल है, इस निबंध का शीर्षक अगर मुझे लिखने को मौका दिया जाए तो नौ साल बेमिसाल और सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण, इसमें सब कुछ है। और अगर मैं योजनाएं बताऊंगा तो घंटे दो घंटे मुझे बताना पड़ेगा, लेकिन इन सब चीज़ों से बढ़ के ये है कि ये लुटियन जोन में मोदी जी रहते हैं, जहां नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक होता है, और काजल की कोठरी है वो। और काजल की कोठरी में पहली बार हिंदुस्तान का कोई प्रधानमंत्री है जिसने नौ साल गुजारे हों और एक दाग लेकर के अपने चेहरे पे ना आया हो। जवाहरलाल नेहरू जी के ज़माने में जीप घोटाला हो गया था, फिर बोफोर्स राजीव गांधी के ज़माने में हो गया, फिर मनमोहन सिंह जी के समय टू जी थ्री जी कोयला कॉमनवेल्थ हो गया था। तो ऐसा कोई नेता के बस की तो है नहीं है। कोई फ़कीर औघड़ टाइप का, परमहंस टाइप का व्यक्ति हो, वही नौ साल बिना भ्रष्टाचार के काट सकता है। तो ये विकास युक्त भ्रष्टाचार मुक्त एक शेर हमेशा मैं पढ़ता हूँ कि मोदी जी के लिए कि ना मांझी ना रहबर ना हक में हवाएं है, कश्ती भी टूटी ये कैसा सफ़र है, और फ़कीरी का अपना अलग ही मज़ा है, ना पाने की चिंता ना खोने का डर है। जो पाने और खोने से दूर हो जाएगा ना, वो देश का विकास कर पाएगा।
2024 की क्या तैयारी है, क्या मैसेज लेकर जा रहे हैं जनता के बीच आप लोग?
जो फौजें शांति काल में पसीना बहा लेती हैं, उन्हें युद्ध काल में खून बहाने की आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए हमारी सेवा ही संगठन के तर्ज पर पेंडेमिक काल में भी काम किया है, और हमारा मंडल अध्यक्ष किसी भी थाना अध्यक्ष से ज़्यादा बिजी रहता है, तो रोज़ काम। तो केंद्र सरकार की लोक कल्याणकारी योजनाएं जो मोदी जी की हैं और राज्य की योजनाएं और उत्तर प्रदेश सरकार का लॉ एंड ऑर्डर, अगर चरखे से क्रांति आई है तो बुलडोजर से शांति आई है, और बूथ अध्यक्ष से राष्ट्रीय अध्यक्ष की परिश्रम की पराकाष्ठा से जो पसीना निकलेगा 2024 में उससे कमल खिलेगा।
सर, शिवपाल यादव ने कल से जसवंत नगर में शुरू किया है अपना कैंपेन 2024 के लिए। उन्होंने कहा है कि अहिर गणरिया भाई भाई।
ऐसा जब वो हाँ, बहुत बहुत मज़ेदार बात है ये। ऐसा वो जब कहते हैं जब वो सड़क सत, सड़क पे होते हैं, और जब वो सत्ता में होते हैं तो मलाई अकेले खाते हैं, महेरी के दिनों में हमें याद करते हैं बाल बघेलों को। तो जो उनने कहा हीर गडरिया भाई भाई अच्छी बात है, लेकिन तीन बार के एमपी एसपी सिंह बघेल की टिकट काट करके अपने बेटे को लड़ाना, फिर अपनी बहू को लड़ाना, फिर अपने भतीजे पे लड़ाना, तो हमने हैट्रिक मारी थी, तीन बार जीते थे, चौथी बार में हमें डंडी पकड़ा दी कि भेड़ चराओ जाके, तो भेड़ नहीं चराएंगे, अब अधिकारी ही से काम हम लेना जानते हैं। इसलिए अहिर गडरिया भाई भाई एक अच्छी बात है, लेकिन जो है मलाई के दिनों में अकेले फिर अपनी भर्ती करते हैं, अकेले अपना विकास करते हैं, और जब सड़क पे होते हैं तो हमें याद करते हैं।
एक सवाल लूंगा सर, आगरा से आप आते हैं, आगरा में मायावती बहुत पावरफुल दिख रही हैं, नगर, नगर निकाय चुनाव में भी ये सामने आया, तो क्या है ये?
मायावती इतनी पावरफुल हैं कि नौ विधानसभाओं की नौ की नौ वो हार गई। वो इतनी पावरफुल हैं कि मेयर पर वो एक लाख तेरह हज़ार से हारी। वो इतनी पावरफुल है, मैं सटायर बोल रहा हूँ कि जिला पंचायत अध्यक्ष वो हार गई। वो इतनी पावरफुल है कि कोऑपरेटिव बैंक वो हार गई, भूमि विकास बैंक वो हार गई, सभी नगर पंचायत और नगर पालिकाएँ हार गई और पार्षदों पे हार गई। अगर इसको पावरफुल कहना कहते हो तो, तो ये परिभाषा आपकी ठीक नहीं है।
आपका इंटरनल सर्वे है वो ये कह रहा है कि बीजेपी आगरा में, टुंडला में, फिरोजाबाद में कमजोर है, कैसे देखते हैं आप इसको?
अगर कमज़ोर है तो दो हज़ार सत्रह में नौ के नौ विधायक जीते, दो हज़ार बाईस में नौ के नौ विधायक जीते, दो हज़ार चौदह में दोनों एमपी जीते आगरा और फतेहपुर सीकरी, दो हज़ार उन्नीस में दोनों जीते, और एक जो बड़ा रिकॉर्ड है पाँच लाख से ऊपर का वो आगरा के हिस्से में ही है। तो ये कुछ प्रश्नों में जान नहीं है, मुझे लगता है कि आपके सर्वे करने वाले कहीं मैनेज हो गए हैं।
आ, नहीं, सर्वे तो आप ही का सर्वे है, इंटरनल सर्वे की मैं बात कर रहा हूं सर, बीजेपी का इंटरनल सर्वे कह रहा है।
मैं तो लॉन्ग लॉन्ग एगो के उदाहरण नहीं दे रहा हूँ, एक बार फिर रिपीट कर दूं कि चौदह में दोनों एमपी जीते, दो हज़ार सत्रह में नौ के नौ विधायक जीते, दो हज़ार उन्नीस में दोनों एमपी जीते और पाँच लाख से ऊपर का रिकॉर्ड है। दो हज़ार फिर एक सर्टिफिकेट लिया, बाईस में नौ के नौ विधायक जीते। अभी अभी मेयर पर सातवीं बार हमने जीत हासिल करी है। नगर पंचायत नगर पालिका परिषद बहुमत से जीते हैं, वार्ड बहुमत से जीते हैं, राज्यसभा भी आगरा के पास है, परिषद भी हम जीते हैं, लोकल बॉडीज भी जीते हैं। इसके अलावा भूमि विकास बैंक और कोऑपरेटिव बैंक और क्रय विक्रय समिति जीते हैं, तो अब कुछ बचा ही नहीं है।
एक आखिरी सवाल, बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा है, कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है, बीजेपी कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है?
इस देश में जब किसी के खिलाफ एफआईआर होती है तो आईओ जो है एविडेंस के आधार पर, साक्ष्यों के आधार पर, साक्ष्यों के कोर्ट में चलने लायक के आधार पर, एक सौ चौंसठ, एक सौ इकसठ के बयान के आधार पर और कई बार डीएनए और लाइट डिटेक्टर के आधार पर, फुटप्रिंट और फिंगरप्रिंट के आधार पर, और यदि वहाँ कोई और एविडेंस है उसके आधार पर चार्जशीट करती है।
तो क्या आपको लगता है कि वो निर्दोष हैं?
आईओ बेहतर जानता है।
अच्छा, एक एक आखिरी सवाल लेंगे सर, पॉक्सो का मामला है, तो क्या इतना गंभीर मामला आपको नहीं लगता?
नहीं, पास्को में ज़्यादा सजा हमारी सरकार ने की है, लेकिन मैंने ये कहा एफआईआर होने से कोई अभियुक्त नहीं होता है। साक्ष्य जब पर्याप्त मिलेंगे अदालत में चलाने लायक, उसके आधार पर चार्जशीट होती है और अदालत भी तभी कॉग्निजेंस लेती है।
सर, विपक्ष वही कह रहा है, इसलिए कह रहा है ना कि आप बचा रहे हैं ब्रजभूषण को।
तो विपक्ष क्या, विपक्ष से ये आप उम्मीद कर रहे हो कि वो बहुत पक्ष में बोलेगा? जब आप ही उसको विपक्ष कह रहे हो तो फिर पक्ष की बात की उम्मीद क्यों कर रहे हो उनसे?
ठीक है, तो ये थे हमारे साथ एसपी सिंह बघेल, जिनका ये कहना था कि 9 साल में मोदी सरकार ने बेहतर काम किए हैं और 2024 में प्रचंड बहुमत के साथ फिर आएगी। साथ ही साथ तमाम बातों को भी इन्होंने कहा, बृजभूषण शरण सिंह के बारे में भी कहा कि एफआईआर होने से दोषी सिद्ध नहीं हो जाता कोई। उदय गुप्ता, चंदौली, UP Tak.